नमस्कार, मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी और आप देख रहे हैं दिल्ली 99। लोकसभा चुनाव की तैयारियां शुरू हो गई हैं और एक बार फिर से राफेल का मुद्दा गरमाया है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट में मोदी सरकार की तरफ से ये कहा गया है कि रक्षा मंत्रालय के कुछ कागज चोरी हो गए हैं और साथ ही इस बयान के बाद लगातार सरकार की एक बार फिर से आलोचना हो रही है और कांग्रेस को, विपक्षी पार्टी कांग्रेस को एक बार फिर से सरकार पर निशाना साधने का मौका मिल गया है। और इसी कड़ी में आज कांग्रेस के अध्यक्ष Rahul Gandhi ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सीधे तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि इस सरकार में सब कुछ गायब हो रहा है। साफ तौर पर उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भ्रष्टाचार इन फाइलों से जुड़ा है जो गायब हुई हैं और इसकी जांच होनी चाहिए। और साथ ही Rahul Gandhi ने कहा कि एक नई लाइन निकली है, गायब हो गया, 2 करोड़ युवाओं का रोजगार गायब हो गया, किसानों का पैसा गायब हो गया, डोकलाम गायब हो गया और अब राफेल से जुड़ी फाइलें भी गायब हो गई। साथ ही Rahul Gandhi ने कहा कि इस सरकार में सब कुछ गायब हो रहा है, लेकिन 30,000 करोड़ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने दोस्त अनिल अंबानी की जेब में डाला है, जिसकी जांच होनी चाहिए। और इतना ही नहीं, Rahul Gandhi ने साफ तौर पर कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ एफआईआर दर्ज होनी चाहिए। तो एक बार फिर से जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट में सरकार की तरफ से ये कहा गया कि रक्षा मंत्रालय की कुछ फाइलें, कुछ कागजात चोरी हो गए हैं, जिसमें राफेल से जुड़ी फाइल भी है, उसके बाद से लगातार जो है अब Rahul Gandhi हो या फिर तमाम विपक्षी पार्टियां हो, सरकार पर निशाना साध रही हैं। तो वहीं BJP की तरफ से भी बयान आया है। BJP ने यह कहा है कि Rahul Gandhi जो आरोप लगा रहे हैं वो सभी बेबुनियाद हैं और साफ तौर पर अब जिस तरीके से राफेल को लेकर कांग्रेस हमेशा से ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधती आई है, एक बार फिर से उन्हें सरकार पर तंज कसने का मौका मिल गया है। और अधिक खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब करें दिल्ली 99।